आवाज़ सभी को बराबर आ रही है मेरी? आप सभी का स्वागत है unacademy Live में और आज का वीडियो बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। आज की क्लास को हम लोग शानदार तरीके से कंप्लीट करेंगे और पहले एक बार आप लोग मुझे कंफर्मेशन दे दो कि मेरी वॉइस क्लियर है या नहीं क्लियर है, जल्दी से बताइए। आवाज़ क्लियर है तो फिर स्टार्ट किया जाए आज का सेशन। बताइए मेरी आवाज़ आप सभी को क्लियर है या नहीं है, एक बार कंफर्मेशन दे दीजिए। ओके ओके ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। पहले ही आपको बता देता हूं कि आज की क्लास में हम लोग क्या कवर कर रहे हैं। डांस, फेस्टिवल, आर्ट, कल्चर, इन सभी से जुड़े हुए जितने भी Question हैं SSC ने जो प्रीवियस ईयर Question पेपर में पूछे हुए हैं वो सारे Question यहाँ पर हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। ठीक है, ये Question बहुत ज़्यादा रिपीट होते हैं, बहुत ही छोटे-छोटे Question हैं, लेकिन दो नंबर आपको देकर जाते ही जाते हैं। इन क्वेश्चंस में हम गलती भी बहुत करते हैं, ये चीज़ ध्यान रखना। तो इन Question में जो छोटी-छोटी हमें डिस्टर्बेंस देते हैं ये Question एग्जाम के टाइम में, तो छोटे-छोटे जो हमारे कंफ्यूजन्स होते हैं उन कंफ्यूजन्स को हम लोग यहाँ पर दूर करेंगे आज की क्लास में। ठीक है, एक चीज़ और बता देता हूँ इस क्लास को स्टार्ट करने से पहले, यहाँ पर करीब 100 Question हम लोग करेंगे। आज की क्लास में 50 Question करेंगे, 50 Question कल की क्लास में करेंगे। ठीक है, अगर कल मैं कोई और टॉपिक लेकर आया तो डे आफ्टर टुमारो करेंगे, लेकिन 100 Question इसके करेंगे ही करेंगे। तो आज की क्लास में 50 Question करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन। <clears throat> पहला Question है, in which of the following dialects Kabir wrote. आपसे कह रहा है इनमें से कौन सी लैंग्वेज है जिसमें कबीर ने अपने दोहे लिखे हैं। हम सभी को पता है कि कबीर ने दोहे लिखे हुए हैं, तो कबीर ने दोहे इनमें से कौन सी लैंग्वेज में लिखे हुए हैं। ऑप्शन है आपके सामने अवधी, भोजपुरी, ब्रिज भाषा या फिर Maithili. Which one is the correct answer? आपको ध्यान रखना है कबीर ने अपने दोहे किसमें लिखे हैं, इन्होंने अपने दोहे लिखे हैं अवधी लैंग्वेज में। किसमें? Awadhi. So first one is the correct answer. बिल्कुल सिंपल सा Question था, कोई दिक्कत नहीं है, दो नंबर देकर जाएगा। अगला Question है, where is Pushkar fair held? Pushkar मेला कहां लगता है? और बताइए, इससे आसान Question क्या चाहिए? पुष्कर का मेला कहां लगता है बताइए। इसका आंसर तो आप लोग ही कर दोगे। बताइए जल्दी से, मैं देख रहा हूं पुष्कर का मेला कहां लगता है। अभी तक कोई आंसर नहीं आया हुआ है। पुष्कर का मेला कहां लगता है, आंसर करिए। बहुत बढ़िया, शिवांगी का आंसर आ चुका है, ऋतिक का भी आंसर सही है। यह है अजमेर। पुष्कर का मेला अजमेर में लगता है। आपको पता है जो पुष्कर फेयर लगता है ये कौन से मंदिर के पास लगता है? यहां पर आपसे पूछता है, या फिर कई बार ऐसे Question पूछेगा कि पु-, Pushkar fair is associated with which temple. तो आपको ध्यान रखना है पुष्कर का ब्रह्मा टेम्पल। कौन सा? ब्रह्मा टेम्पल फेमस है। ओके, नेक्स्ट Question है, which of the following is called as the क्लियर है ना ये क्वेश्चन? हाँ, अगला क्वेश्चन है which of the following is called as the store house of world art collection. आपसे कह रहा है वर्ल्ड आर्ट कलेक्शन का स्टोर हाउस इनमें से किस जगह को बोला जाता है। पहला ऑप्शन है नेशनल आर्काइव्स ऑफ इंडिया। बहुत ही आराम से शांत होके क्वेश्चन पढ़ो और आंसर करो। National archive of India, national museum, national modern art gallery या फिर Salar Jung museum. Which one is the correct answer? इनमें से कौन सी जगह है जिसको वर्ल्ड आर्ट का कलेक्शन माना जाता है? मतलब इतना बेहतरीन कलेक्शन है इस म्यूजियम में कि इसकी वजह से इसको वर्ल्ड आर्ट का कलेक्शन माना जाता है। Which one is the correct answer? Answer करना चाहेंगे? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए कौन इसका आंसर करना चाहता है। मैं यहाँ पर जाऊँगा वरुण और नितिन के साथ। पार्थ, वरुण और नितिन तीनों के आंसर सही है। ये है सलार जंग म्यूजियम। अब यहाँ पर आपने थोड़ा आंसर किया है, थोड़ा आंसर मैं कर देता हूँ। ये जो सलार जंग म्यूजियम है ये आपका कहाँ है? ये है हैदराबाद में। कहाँ? हैदराबाद में। अच्छा, एक क्वेश्चन आपसे पूछता है, इसी तरीके से बिल्कुल छोटे-छोटे क्वेश्चन पूछे जाते हैं आर्ट एंड कल्चर से। एक क्वेश्चन आपसे पूछता है इंडियन मिलिट्री एकेडमी कहाँ है? तो आपका आंसर क्या होगा? इंडियन मिलिट्री एकेडमी है देहरादून में। ये तो हर कोई लगा लेता है। एक पूछता है इंडियन डिफेंस कॉलेज कहाँ है? तो जब पूछता है डिफेंस कॉलेज कहाँ पर है, तब भी बच्चे क्या लगा देते हैं? देहरादून लगा देते हैं। आंसर हो जाता है गलत। नेशनल डिफेंस कॉलेज आपका कहाँ है? ये है दिल्ली में। तो डिफेंस कॉलेज दिल्ली में है और इंडियन मिलिट्री एकेडमी कहाँ है? देहरादून में। दोनों में डिफरेंस है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है who introduced the famous Persian festival of Nowruz. आपसे कह रहा है फारसियों का फेमस त्योहार नौरोज किसने इंट्रोड्यूस किया था? अलाउद्दीन खिलजी, इल्तुतमिश, फिरोज शाह तुगलक या फिर Balban. Which one is the correct answer? कई बार आपको स्लेव डायनेस्टी या दिल्ली सल्तनत में पढ़ाया हुआ है। ये जो पर्सियन फेस्टिवल है जिसको नौरोज के नाम से हम लोग जानते हैं, ये किसने स्टैब्लिश किया था? बलबन ने। एक चीज और ध्यान रखना, बलबन ने कॉइन भी इंट्रोड्यूस किया था जिसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं बलबनी कॉइन। क्या बोलते हैं? बलबनी कॉइन। बलबन ने दो प्रथा और चलाई थी जिनको क्या बोलते हैं? एक प्रथा थी सजदा और दूसरा था पैबोस। क्या बोलते हैं? पैबोस। ये जो सजदा है, सजदा का मतलब होता था कि सुल्तान के कोर्ट में लेट कर प्रणाम करना, और पैबोस का मतलब होता था सुल्तान से अगर कुछ कहना है तो उसको कहने से पहले उसके पैरों को चूमना। This is called पैबोस। ओके, तो सजदा और पैबोस भी इसी ने लॉन्च किया था। यहाँ पर दिल्ली सल्तनत से बड़े सारे क्वेश्चन बनते हैं आर्ट एंड कल्चर को ही लेकर। जैसे आर्ट एंड कल्चर की बात करें तो यहाँ पर दिल्ली सल्तनत से एक क्वेश्चन बनता है कि अशोका के रॉक एडिक्ट्स को भारत में कौन लेकर आया था? तो आपका आंसर होगा फिरोज शाह तुगलक। ठीक है, एक क्वेश्चन ये भी पूछता है कि फिरोज शाह तुगलक अशोका के रॉक एडिक्ट्स को भारत लेकर आया था, लेकिन कहां से? तो आपका आंसर क्या होगा? लुम्बिनी। कहां से? लुम्बिनी। और लुम्बिनी को आज की डेट में हम लोग क्या बोलते हैं? इसी को तो नेपाल बोलते हैं ना।
ठीक है, तो ऐसे Question आपके दिल्ली सल्तनत से भी आर्ट एंड कल्चर के कई सारे देखने को मिलते हैं। चलिए एक बेहतरीन Question आपसे पूछता हूं। आपसे एक Question पूछता है, घोड़े के नाल वाली दीवारों की स्थापना इनमें से किसके कार्यकाल में करी गई थी? आंसर करिए, मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। मैंने क्या पूछा? घोड़े के नाल वाली दीवारों की स्थापना इनमें से किसके टेन्योर में <coughs> करी गई थी? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। बहुत बढ़िया, वरुण का आंसर सही है, वरुण का आंसर सही है। यह है अलाउद्दीन खिलजी। ध्यान रखिएगा, घोड़े के नाल वाली दीवारें पता है कैसी होती हैं? ऐसी दीवारें, ये दीवार है, ठीक है, और सामने जो गेट है, गेट ऐसा बनता था, अरे ऐसा बनता था गेट, ठीक है, ये तो इनको बोलते हैं घोड़े की नाल वाली दीवारें, और इसमें अलग से आगे इस तरीके से झुकाव होता था। तो घोड़े की नाल हम सभी को पता है ऐसी होती है ना, घोड़े की नाल। ओके, सो ये घोड़े की नाल वाली दीवारें या गेट इनको बोल सकते हो, ये सबसे पहले अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे ही बनवाए गए थे और अलाउद्दीन ने ही इसको बनवाए थे। अगला Question है, which of the following is a famous Asami festival? इनमें से आसामी फेस्टिवल कौन सा है? आई थिंक हर कोई आंसर कर सकता है। आसाम का फेस्टिवल कौन सा है? ये है बिहू। बिहू इसमें आसामी फेस्टिवल है। ओणम कहाँ का है? ओणम आपका केरल का है। और युगाड़ी कहाँ का है? युगाड़ी अभी <coughs> नया त्योहार के रूप में मनाया जाता है आंध्र प्रदेश और आपका तमिलनाडु वाले एरिया में, कर्नाटक में, इन सभी जगहों पर युगाड़ी मनाया जाता है। इसी को गुड़ी पर्व के नाम से भी जाना जाता है। क्या बोलते हैं? गुड़ी पर्वा। और मकर संक्रांति तो आपको पता है नॉर्थ इंडिया में मनाया जाता है, ठीक है, तो कोई कंफ्यूजन तो नहीं। Fourth one is the correct answer. अगला Question है, which language is spoken by the people of Lakshadweep? बढ़िया Question है, आंसर करिए मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर कि भाई ये है, ये लक्षद्वीप में कौन सी लैंग्वेज इनमें से बोली जाती है? मलयालम, कन्नड़, तमिल या तेलुगु? देखता हूं कितने लोग आंसर करेंगे, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ कौन सा करेक्ट आंसर है। अंकित का कहना है मलयालम, और कोई बताएगा? पार्थ का भी कहना है मलयालम, श्याम का कहना है कन्नड़, पूजा का कहना है कन्नड़, स्वराज का मलयालम। भैया जो लोग जा रहे हैं मलयालम के साथ उन सभी का आंसर बिल्कुल सही है। So first one is the correct answer. आज से ध्यान रखना है जो लक्षद्वीप है, लक्षद्वीप में कौन सी भाषा बोली जाती है? मलयालम बोली जाती है, गलती मत करना, ना कन्नड़ ना तमिल ना तेलुगु, ठीक है। So first one is the correct answer. अगला Question है, how many classical languages are there in India? चलिए बताइए, मैं यहां पर खड़ा हुआ हूं, मैं छुपा लेता हूं इसको, मेरे पीछे आंसर छुपा हुआ है, वैसे कई लोगों ने आंसर देख ही लिया होगा। बताइए कितनी क्लासिकल लैंग्वेज है भारत में? चार, पांच, छह या सात? Which one is the correct answer?
चार, पाँच, छह या सात, कितनी क्लासिकल लैंग्वेज है? कुछ लोग छह बोल रहे हैं, कुछ लोग सात बोल रहे हैं। तो ये आपके सामने लिखा हुआ है, आंसर आपके सामने है। कितनी क्लासिकल लैंग्वेजेस हैं? छह क्लासिकल लैंग्वेजेस हैं हमारी, ठीक है। ये छह लैंग्वेजेस कौन कौन सी हैं यहाँ पर देखो, पहली तमिल, दूसरी संस्कृत, तीसरी कन्नड़, चौथी तेलुगु, पांचवी मलयालम और छठवीं उड़िया, ठीक है। तो ये छह हमारी क्या है? क्लासिकल लैंग्वेज है। अब से भूलोगे तो नहीं। अगला क्वेश्चन है, how many classical dances are there in India? तो हमारे क्लासिकल डांसेस कितने हैं? एक्चुअली समझाना ज्यादा जरूरी था, इस वजह से मैंने यहां पर <coughs> इसको भी इलेबरेट कर दिया है। क्लासिकल डांसेस भारत में कितने हैं? भारत में क्लासिकल डांसेस हमारे आठ हैं। अब इनको स्टेट वाइज ध्यान रखना इससे भी ज्यादा जरूरी है, क्योंकि आपसे कई बार पूछ देता है कि ये क्लासिकल डांस कौन से राज्य का है। आपको पूरे राज्यों के तो क्लासिकल डांस भी नहीं है, केवल भारत में गिने चुने आठ क्लासिकल डांस है। इन आठ क्लासिकल डांस के आपको स्टेट याद हो गए, आराम से क्वेश्चन बन जाते हैं। लगातार क्वेश्चन पूछता रहता है, कभी ये कभी वो, हर जगह पर आप आराम से क्वेश्चन कर लोगे। तो पहला देखो भरतनाट्यम, भरतनाट्यम आपका तमिलनाडु का है, मोहिनीअट्टम केरला का है, कथकली आपका केरल का है, कथक आपका यूपी और राजस्थान का है, ओडिसी आपका उड़ीसा का है, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, मणिपुरी आपका मणिपुर का है, और सतरिया, सतरिया आपका कहाँ का है? आसाम का है। कोई कंफ्यूजन तो नहीं? आगे बढ़े, बताओ भाई, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? चलिए आगे बढ़ते हैं। आपसे कह रहा है Rath Yatra at Puri is celebrated in honour of whom. आपसे कह रहा है पुरी में, पुरी पहले तो बताओ कहाँ है? पुरी है उड़ीसा में। तो उड़ीसा के पुरी में जो रथ यात्रा का आयोजन किया जाता है, ये इसमें किसकी पूजा करी जाती है? लॉर्ड रामा की, लॉर्ड शिवा की, लॉर्ड जगन्नाथ की या लॉर्ड विष्णु की? देखो यहाँ पर कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है, कई लोग कंफ्यूज नहीं भी होते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं लॉर्ड विष्णु की वजह से, क्योंकि हम सभी को पता है कि जगन्नाथ किसका अवतार है, ये लॉर्ड विष्णु का ही अवतार है। लेकिन आपको स्पेसिफिक होकर आंसर देना है, ठीक है। और हम सभी को पता है कि पुरी की जो रथ यात्रा होती है वो किसके लिए होती है? जगन्नाथ रथ यात्रा के नाम से, इसीलिए वो जानी जाती है। So third one will be the correct answer. आपको हमेशा क्या लगाना है? लॉर्ड जगन्नाथ। अगर लॉर्ड जगन्नाथ ऑप्शन में नहीं है कई बार, तो फिर Lord Vishnu will be the correct answer. समझ गए? चलिए अच्छा बताइए, अभी कुछ टाइम पहले उल्टो रथ यात्रा कहां मनाई गई? उल्टो रथ यात्रा कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए, देखता हूं किसको याद है। उल्टो रथ यात्रा कुछ टाइम पहले कहां मनाई गई? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। उल्टो रथ यात्रा का आयोजन कहां किया गया? देखता हूं कौन बता पाता है। बोलो भाई, बहुत बढ़िया, विकास तिवारी का आंसर सही है। विकास आपका आंसर बिल्कुल सही है। उल्टो रथ यात्रा कुछ टाइम पहले कहाँ मनाई गई थी? वेस्ट बंगाल में मनाई गई थी। एक क्वेश्चन पता है आपसे और पूछ सकता है कि हमारा यह कौन सा पड़ोसी मुल्क है जहां पर अभी कुछ टाइम पहले जगन्नाथ की रथ यात्रा का आयोजन किया गया था? तो ये बांग्लादेश में किया गया था। कहां पर? बांग्लादेश में। जी हाँ, मुस्लिम कंट्री है बांग्लादेश, उसके बाद भी वहां पर जगन्नाथ रथ यात्रा का आयोजन किया गया था। एक चीज ध्यान रखिएगा, इसी वजह से क्वेश्चन बन सकता है और इंपॉर्टेंट भी है। अगला क्वेश्चन है, what was the earlier name of A R Rahman? बढ़िया क्वेश्चन है, कान खड़े कर देने वाला क्वेश्चन है। बताओ, ए आर रहमान, अभी इनको ग्रैमी अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है, दो दो ग्रैमी मिले हैं। ए आर रहमान का पहले नाम क्या था? सभी को पता है ए आर रहमान ने इस्लाम धर्म को एक्सेप्ट किया है। बताइए। वरुण का आंसर है दिलीप कुमार। पक्का वरुण, लॉक कर दूं? कुछ लोग बोल रहे हैं आर रामचंद्र। तो वरुण जीत चुके हैं दस लाख रुपए। ध्यान रखना है, दिलीप कुमार करेक्ट आंसर है दिलीप कुमार। ठीक है, ए आर रहमान का पहले नाम क्या था? दिलीप कुमार। एक चीज और, ए आर रहमान कहां से बिलोंग करते हैं? ए आर रहमान चेन्नई से बिलोंग करते हैं। कहां से? चेन्नई। तो ए आर रहमान ने अभी 2020 में कितने ग्रैमी जीते हैं? दो ग्रैमी इन्होंने जीते हैं, एक तो सॉन्ग के लिए जो स्लम डॉग मिलेनियर का जय हो सॉन्ग है उसके लिए, और एक उसके म्यूजिक के लिए, दोनों के लिए ग्रैमी जीते हैं। अगला क्वेश्चन है, Pateti is the festival of. Pateti कहाँ का फेस्टिवल है? आपसे कह रहा है इनमें से कौन सी कम्युनिटी पपेती मनाती है? पपेती एक त्योहार है, इसमें से कौन सी कम्युनिटी मनाती है? पारसिस मनाते हैं, जैन्स मनाते हैं, सिख मनाते हैं या बौद्धिस्ट मनाते हैं? Which one is the correct answer? Pateti festival कौन मनाता है, बता सकते हैं? पपेती, बिल्कुल सही, Parsis is the correct answer. Parsis इसको मनाते हैं। किसको? पपेती त्योहार कौन मनाते हैं? पारसिस। आपको पता है, कभी आपने सोचने की कोशिश करी है जो बुद्धिस्ट हैं वो किसको मानते हैं? वो लॉर्ड बुद्धा को मानते हैं। किसको? लॉर्ड बुद्धा को। सिख किसको मानते हैं? गुरु नानक देव को मानते हैं। जैन किसको मानते हैं? या तो ऋषभ देव को मानते हैं, या तो पार्श्वनाथ को मानते हैं, या तो फिर महावीर स्वामी को सबसे ज्यादा लोग मानते हैं। पारसिस किसको मानते हैं? पारसिस किसको मानते हैं? तो आपको ध्यान रखना है, पारसिस मानते हैं प्रॉफिट जोरोस्टर को। प्रॉफिट जोरोस्टर को मानते हैं। ये जो प्रॉफिट जोरोस्टर थे, ये प्रॉफिट कहाँ के थे? पर्सिया के। पर्सिया के।
तो पर्सिया के प्रॉफिट जोरोस्टर को ये मानते हैं, इस वजह से इनको क्या बोला जाता है? पारसिस बोला जाता है। समझ गए? कोई कंफ्यूजन तो नहीं अब? आई थिंक पहली बार कई लोगों को पता लग रहा होगा। अगला क्वेश्चन है, which city was given as Guru Dakshina by Pandavas to Guru Dronacharya? आपसे कह रहा है जो पांडव थे महाभारत के, उन्होंने गुरु द्रोणाचार्य को गुरु दक्षिणा के रूप में इनमें से कौन सी जगह दी थी? आपके सामने ऑप्शन है रावलपिंडी, नैनीताल, हस्तिनापुर या Gurgaon. Which one is the correct answer? चलिए मैं बताता हूं इसका आंसर। पांडवास ने गुरु द्रोणाचार्य को गुरु दक्षिणा के रूप में गुरुग्राम दिया था। क्या? गुरुग्राम। इसी वजह से गुरुग्राम इसका पहले भी नाम था, बाद में इसका नाम गुड़गांव पड़ा और आज की डेट में फिर से इसका नाम गुरुग्राम ही हो गया है। समझ गए? नेक्स्ट क्वेश्चन है जलीकट्टू। आपसे कह रहा है Jallikattu practised in Tamil Nadu is associated with which festival? Jallikattu मनाया जाता है कहां पर? तमिलनाडु में मनाया जाता है। ये कौन सा त्योहार है जिसमें मनाया जाता है, बताइए। जलीकट्टू, जलीकट्टू पता है क्या त्योहार होता है? इसमें कई सारे बैल छोड़ दिए जाते हैं भीड़ में, तो इस तरीके से मनाया जाता है। कुछ कुछ मिलता जुलता है आपकी बुल फाइटिंग से। जलीकट्टू बताइए। ज्यादातर लोग हॉर्नबिल बोल रहे हैं, हॉर्नबिल ज्यादातर लोगों के आंसर आ रहे हैं। क्या सभी के आंसर सही हैं? भैया गच्चा खा रहे हैं जो लोग, जो लोग पोंगल बोल रहे हैं उनके आंसर सही है, जो लोग पोंगल बोल रहे हैं उनका आंसर सही है। ये पोंगल है। जलीकट्टू जो मनाया जाता है ये किस फेस्टिवल से एसोसिएटेड है? पोंगल से, ठीक है। और ये कहाँ मनाया जाता है? ये मनाया जाता है तमिलनाडु में, ध्यान रखिएगा। जो लोग हॉर्नबिल फेस्टिवल बोल रहे हैं ना, उन्होंने कुछ ज्यादा ही दिमाग लगा दिया। दिमाग क्या लगा दिया पता है क्या? देखो मैं बताता हूँ, समझना क्या दिमाग लगाया। दिमाग ये लगाया कि ये है सांड और सांड की निकले हैं सींगे, ठीक है। तो ये सींगों का मतलब क्या होता है? हॉर्न होता है। इतनी तो इंग्लिश आती है इन्हें, और हॉर्न लगा दिए यहां पर, इसका मतलब ये क्या हो गया? हॉर्नबिल फेस्टिवल हो गया। यही दिमाग लगाया था ना, क्यों मुझे बदनाम करने में लगे हो? <laughs> हॉर्नबिल फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? हॉर्नबिल फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है जल्दी से बताइए। ओणम आपका केरल में मनाया जाता है, बिहू मनाया जाता है आसाम में। हॉर्नबिल फेस्टिवल करंट अफेयर में पढ़ाया हुआ है, जल्दी से बताओ। <laughs> हॉर्नबिल फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? चलिए हिंट कर देता हूं, हॉर्नबिल फेस्टिवल आपका किसी ईस्टर्न स्टेट में मनाया जाता है। अब बताइए कहां मनाया जाता है हॉर्नबिल फेस्टिवल? बहुत बढ़िया, हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड में मनाया जाता है भाई, ठीक है, नागालैंड। हर साल जो हॉर्नबिल फेस्टिवल है ये कब से कब तक मनाया जाता है नागालैंड में, ये भी आपको बता देता हूं, एक से लेकर दस दिसंबर तक मनाया जाता है। इस बार हॉर्नबिल फेस्टिवल न्यूज में भी था, पता है क्यों? क्योंकि हॉर्नबिल फेस्टिवल को इस बार फरवरी के महीने में, वैसे इसको हर साल नागा ट्राइब नागालैंड में मनाती है एक से लेकर दस दिसंबर तक, लेकिन इस बार नागा ट्राइब ने इसको त्रिपुरा में भी मनाया। कहां पर? त्रिपुरा में।
और कौन से महीने में? फरवरी के महीने में, समझ गए। तो इस वजह से हॉर्नबिल फेस्टिवल इस बार न्यूज में था। तो अब से ध्यान रखना, हॉर्नबिल आपका नागालैंड, बिहू हो गया आसाम, पोंगल हो गया तमिलनाडु और ओणम हो गया केरल। आगे बढ़ते हैं। Maithili is primarily spoken in which state? आपसे कह रहा है जो मैथिली है, मैथिली भाषा इनमें से कौन से राज्य में बोली जाती है? बिहार, आसाम, वेस्ट बंगाल या मेघालय? मैं आंसर करता हूं, ये बोली जाती है बिहार में। तो first one is the correct answer, ठीक है। बिहार में नीतीश कुमार की सरकार है और यहाँ पे गवर्नर कौन है? Phagu Chauhan. What language is spoken in Daman and Diu? इसका आंसर मुझे आप लोगों से चाहिए, बहुत ही बढ़िया आंसर होगा इसका, बताइए जल्दी से। दमन एंड दीव में कौन सी लैंग्वेज बोली जाती है? दमन दीव में कौन सी लैंग्वेज बोली जाती है? कोंकणी, राजस्थानी, गुजराती या फिर इंग्लिश? बहुत बढ़िया, विनीत का आंसर आ गया सबसे पहले। विनीत का आंसर आया है English. Very nice, very nice. Vineet का आंसर हमारे सामने आ चुका है और बाकी लोग कोंकणी बोल रहे हैं, दो ही आंसर आ रहे हैं। कुछ कुछ लोग गुजराती भी बोल रहे हैं। <laughs> वैसे मैं फंसाना चाहता था, ज़्यादातर लोग फंसे नहीं। भैया जो लोग अंग्रेजी बोल रहे हैं, ठीक है, उन्हें बता दूं, अंग्रेजी हमारे कौन से राज्य में ऑफिशियली बोली जाती है? ये बोली जाती है नागालैंड में केवल, ठीक है। कहाँ पर? नागालैंड में। जो लोग कोंकणी बोल रहे हैं, कोंकणी बोली जाती है, गोवा की ऑफिशियल लैंग्वेज है, ठीक है। जो लोग राजस्थानी बोल रहे हैं, वैसे कोई नहीं बोल रहा है, राजस्थान में ही बोली जाती है। Gujarati is the correct answer. इसीलिए कहते हैं मैप प्रैक्टिस होना बहुत जरूरी है। भैया अगर मैप प्रैक्टिस है तो आप इसका भी आंसर बहुत आराम से कर सकते थे। दमन दीव अगर आपको पता है तो यहाँ पड़ता है दमन दीव, और ये आपका गुजरात वाला एरिया है। तो जाहिर सी बात है गोवा इससे काफ़ी दूरी पर पड़ता है, ये पड़ता है गोवा। कोंकणी का इतना दूर इफेक्ट थोड़ी होगा, कोंकणी का इफेक्ट होगा दमन दीव में, आइलैंड में, तो जाहिर सी बात है गुजराती का इफेक्ट होगा। कॉमन सेंस से भी Question बन सकता था, तभी मैंने पहले ही कह दिया था इस Question में मजा आएगा, ठीक है। तो Gujarati is the correct answer. Gujarati बोली जाती है कहाँ? दमन एंड दीव में। अगला Question है, which is the post harvest folk dance in Assam? Post harvest, harvest का मतलब है आसाम में जब फसल कटती है, जब खेती कटती है अक्टूबर के महीने में, उसके बाद इनमें से कौन सा फेस्टिवल मनाया जाता है? खेती कटने के बाद की बात हो रही है, बताइए, फसल कटने के बाद की। चलिए सस्पेंस क्रिएट नहीं करूंगा। आसाम में बिहू मनाया जाता है, ठीक है। बिहू की खास बात ही यही है कि बिहू हार्वेस्ट के बाद ही मनाया जाता है।
आपसे कह रहा है All Souls Day is a which festival. आपसे कह रहा है इनमें से कौन सी कम्युनिटी है जो कि ऑल सोल्स डे नाम का फेस्टिवल मनाती है, त्योहार मनाती है। बुद्धिस्ट लोग मनाते हैं, जैनिज्म में मनाया जाता है, क्रिश्चियनिटी में मनाया जाता है, या फिर मुस्लिम्स में, इस्लाम में मनाया जाता है। बताइए ऑल सोल्स डे। देखो मैं बताता हूं, ऑल सोल्स डे मनाया जाता है क्रिश्चियनिटी में, ठीक है। नवंबर के महीने में इसको मनाया जाता है ऑल सोल्स डे को। ये दिवस क्यों मनाया जाता है? ये दिवस इसलिए मनाया जाता है कि क्रिश्चियंस इसको मनाते हैं इस वजह से, इस दिन वर्ल्ड में जितने भी लोग दुनिया को छोड़ चुके हैं, उनकी रूहें जो इधर उधर भटक रही हैं, उनको शांति मिले, समझ गए। इस वजह से ऑल सोल्स डे के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sarhul festival is mainly associated with the tribal community of which state. आपसे कह रहा है सारहुल फेस्टिवल इनमें से किसी ट्राइबल कम्युनिटी के द्वारा मनाया जाता है, कौन से राज्य में? उड़ीसा, झारखंड, मध्य प्रदेश या राजस्थान? बताइए। सारहुल फेस्टिवल इनमें से कौन से राज्य में मनाया जाता है? आंसर करेंगे? बहुत बढ़िया, विनीत, अंजलि, वीरेंद्र, अनुकूल, सभी का आंसर सही है, सभी का आंसर सही है। Jharkhand is the correct answer. यहां पर देखो आपके सामने हिंट भी था, अगर आपको ट्राइब्स पता है तो आप आसानी से बता भी सकते थे। सरहुल फेस्टिवल झारखंड में मनाया जाता है और इसको कौन सी ट्राइब मनाती है? झारखंड की तीन मेजर ट्राइब, असुर ट्राइब, बैगा और बंजारा, ये तीनों मनाती हैं झारखंड में किसको? सरहुल फेस्टिवल। झारखंड में हेमंत सोरेन की सरकार है। झारखंड में गवर्नर कौन है? ये है द्रौपदी मुर्मू। उड़ीसा में नवीन पटनायक की सरकार है। उड़ीसा में गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान की सरकार है और यहाँ पे गवर्नर कौन है? लालजी टंडन। राजस्थान में अशोक गहलोत की सरकार है, यहाँ पे गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। अगला क्वेश्चन है, चलिए अच्छा बताइए, उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा कौन सी जनजाति पाई जाती है? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए, उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा कौन सी ट्राइब पाई जाती है? कमेंट बॉक्स में लिखिए, जल्दी से आंसर करिए। उत्तर प्रदेश में कौन सी ट्राइब पाई जाती है बताएंगे? उत्तर प्रदेश में गोंड सबसे ज्यादा पाई जाती है, देख लो फिर मत बोलना बाद में। उत्तर प्रदेश में गोंड जनजाति आप बोल रहे हैं, नो आइडिया। उत्तर प्रदेश में दो जनजातियां ज्यादा पाई जाती हैं, ध्यान रखिएगा। सबसे ज्यादा जनजाति थारू पाई जाती है, थारू, फिर गोंड पाई जाती है। ये जो थारू जनजाति होती है ये नॉर्मली आपको आमता देखने को मिल जाएंगे। थारू जनजाति और गोंड जनजाति को आप पहचानो कैसे? थारू जनजाति के लोग छोटे कद के होते हैं, ओके, और इनके चेहरे चौड़े होते हैं, आंखें छोटी होती है, नाक चिपटी होती है। इनका जो मेन खाना होता है वो मछली चावल होता है, ओके। और जो गोंड होते हैं, गोंड के लंबे चेहरे होते हैं, ठीक है, थोड़े डार्क कॉम्प्लेक्शन के भी आपको ज्यादातर मिलेंगे, लंबे चेहरे होते हैं, छरहरे बदन के होते हैं। और इनका जो नॉर्मल खाना है, इनका भी चावल नॉर्मल खाना है, ठीक है।
ओके, अब आप कहोगे ये क्वेश्चन कहाँ काम आने वाले हैं? ये सारे क्वेश्चन आपके पीसीएस में पूछे जाते हैं, क्योंकि पीसीएस में आपका कल्चर ज्यादा पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the famous Ganga Sagar Mela is annual fair is held in which state of India. आपसे कह रहा है बहुत ही फेमस गंगा सागर मेला जो है ये एनुअली मनाया जाता है भारत के कौन से राज्य में? गंगा सागर मेला बिहार, झारखंड, उड़ीसा या वेस्ट बंगाल? आंसर करना चाहेंगे? पांच सेकंड का टाइम दे रहा हूं, अदरवाइज फिर मैं बताऊंगा। पांच, चार, तीन, दो, एक, टाइम सब। बहुत बढ़िया, अंजलि, पार्थ, राजेश तीनों के आंसर सही हैं। वेस्ट बंगाल में हम लोग मनाते हैं कौन सा मेला? गंगा सागर मेला। The famous Suraj Kund Mela is an annual fair is held in which city of India. देखो सूरज कुंड का मेला कहाँ मनाया जाता है? सूरज कुंड एक लेक भी है, अगर आपको पता है तो मैंने कराया भी था, unacademy प्लस पर भी मैंने कराया था। सूरज कुंड क्या है? एक लेक है, एक तालाब भी है। ये कहाँ पड़ता है? हरियाणा में पड़ता है, हरियाणा। और इनमें से हरियाणा का शहर कौन सा है? ये तो हो गया राजस्थान, ये हो गया दिल्ली, ये भी हो गया राजस्थान। फरीदाबाद आपका हरियाणा में पड़ता है, तो Faridabad is the correct answer, first one is the correct answer. अगला क्वेश्चन है द गवर्नमेंट ऑफ, देखो क्वेश्चन पढ़ाना एक अलग चीज है, क्वेश्चन में ऑप्शन को एलिमिनेट करना एक अलग चीज है। ऑप्शन को एलिमिनेट करने का जो मजा है ना, तभी मजा है क्वेश्चन को करने का। ऐसे तो किताबी तरीके से तो कोई भी पढ़ लेगा, ठीक है। हमेशा ऑप्शन को एलिमिनेट करके पढ़ना है, उससे ज्यादा से ज्यादा चीजें गेन होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the government of which state started the Tansen Samman. इनमें से कौन सी राज्य सरकार है जिसने तानसेन सम्मान देना स्टार्ट किया था या फिर तानसेन सम्मान की शुरुआत करी थी? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए, तानसेन सम्मान की शुरुआत किसने करी थी? कई लोग उत्तर प्रदेश आंसर कर रहे हैं, कई लोग मध्य प्रदेश आंसर कर रहे हैं। नीलम का आंसर है महाराष्ट्र। अच्छा, बाय द वे जो लोग मध्य प्रदेश बोल रहे हैं उन सभी का आंसर सही है, ठीक है। मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा तानसेन सम्मान की शुरुआत करी गई थी। यहां से कई सारे क्वेश्चन बनते हैं। पहला क्वेश्चन तो ये, तानसेन सम्मान किस सरकार के द्वारा शुरुआत करी गई? आंसर होगा मध्य प्रदेश। दूसरा क्वेश्चन बनता है कि तानसेन सम्मान कौन से फील्ड में दिया जाता है? तो आपको पता होना चाहिए म्यूजिक फील्ड में दिया जाता है। तीसरा क्वेश्चन आपसे ये पूछ सकता है कि तानसेन सम्मान को मध्य प्रदेश सरकार ने कब स्टार्ट किया था? तो आपका आंसर होगा 1980 में स्टार्ट किया था। चौथा क्वेश्चन अभी लेटेस्ट में आपसे पूछ सकता है कि साल 2019 का तानसेन सम्मान किसको मिला? तो आपको ध्यान रखना है पंडित विद्याधर व्यास को 2019 का तानसेन सम्मान मिला। एक पांचवा और आखिरी क्वेश्चन कि तानसेन सम्मान के साथ कितने रुपए की धनराशि दी जाती है? तो आपका आंसर पता है क्या होगा?
दो लाख रुपए की धनराशि इसके साथ दी जाती है। ठीक है, इतने तरीके के क्वेश्चन तानसेन सम्मान से बन सकते हैं। इसको बोलते हैं क्वेश्चन का पोस्टमार्टम कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैच द फॉलोइंग, इनमें से मैच करिए। मैच आप करेंगे, इनमें से मैच करना है हमें क्या? आपसे पूछ रहा है पर्टिकुलर फेस्टिवल और state, which one is the correct answer, या फिर इनमें से मैच करना बताइए जल्दी से। विकास का पूछना है तानसेन का रियल नेम। तानसेन का रियल नेम ध्यान रखना, इनका रियल नेम है राम तनु पांडे। क्या नाम है? Ram Tanu Pandey was the real name of Tansen. चलिए बताइए, match the following. Gangaur West Bengal, Ganesh Chaturthi Uttar Pradesh, Durga Puja Rajasthan, Ramlila Rajasthan, Ghoomar Maharashtra. सब यहां पर गलत है। अब सही क्या है उस पर बात करते हैं। गंगौर से स्टार्ट करते हैं। गंगौर आपका कहाँ का है? गंगौर आपका मनाया जाता है, इसको हटाइए, गंगौर आपका मनाया जाता है राजस्थान में, ठीक है। इसके बाद आ जाइए गणेश चतुर्थी। गणेश चतुर्थी उत्तर प्रदेश का नहीं है, गणेश चतुर्थी है ये आपका महाराष्ट्र का। इधर लिख दीजिए महाराष्ट्र। वो मटकी फोड़ते हैं ना गणेश चतुर्थी में, वो महाराष्ट्र का ही है। इसके बाद दुर्गा पूजा, ये आपका राजस्थान का नहीं है, दुर्गा पूजा हो गया आपका वेस्ट बंगाल का, ठीक है। इसके बाद रामलीला, रामलीला सबसे बढ़िया अपने उत्तर प्रदेश वाले देखते हैं, यूपी ये आ जाएगा, ठीक है, उत्तर प्रदेश का है। इसके बाद घूमर, घूमर आपका महाराष्ट्र का नहीं है, ये आपका राजस्थान का है। वो घूमर घूमर एक गाना नहीं था अभी, मूवी आई थी पद्मावत, उसमें, अब ये करेक्ट है, ठीक है, कोई कंफ्यूजन तो नहीं किसी को? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही वीरेंद्र। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपसे कह रहा है Le Corbusier the architect of Chandigarh was a national of. आपसे कह रहा है ली कार्बूसियर जिन्होंने चंडीगढ़ की स्थापना करी है, ये कहाँ के रहने वाले थे? आर्किटेक्ट थे, कहाँ के रहने वाले थे? नीदरलैंड, पुर्तगाल, यूके या France? Which one is the correct answer? Le Corbusier, बताइए, Le Corbusier, which one is the correct answer? Le Corbusier कहाँ के हैं? कोई आंसर कर सकता है? बहुत बढ़िया, रंजीत, रोहित, इन दोनों का आंसर सही है। रंजीत और रोहित दोनों भैया का आंसर सही है। ये है फ्रांस, ये फ्रांस के रहने वाले थे। यहां से दो क्वेश्चन और बनते हैं। चंडीगढ़ से एक क्वेश्चन ये बनता है कि रॉक गार्डन आपसे पूछता है इंटरनल जियोग्राफी में रॉक गार्डन कहाँ है, तो आपका आंसर क्या होगा? चंडीगढ़ में। एक आपसे पूछता है रोज गार्डन कहाँ पर है, तो भी आंसर क्या होगा? चंडीगढ़, ठीक है। इवन आपसे ये भी पूछ देता है कि सिटी ऑफ गार्डन्स किसको बोलते हैं, तो आपका आंसर क्या होगा? चंडीगढ़। चंडीगढ़ को ही सिटी ऑफ गार्डन्स के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, in which field of art Jamini Roy make his name. आपसे कह रहा है जामिनी रॉय ने कौन से फील्ड में, यहां पर हिज नहीं होगा हर होगा, जामिनी रॉय ने, ये महिला हैं ध्यान रखिएगा, जामिनी रॉय ने अपना नाम इनमें से कौन से फील्ड में बनाया? पद्म भूषण भी इनको मिल चुका है, बता सकते हैं जामिनी रॉय जो कि कलकत्ता से बिलोंग करती हैं, इन्होंने कौन से फील्ड में अपना नाम बनाया? बहुत बढ़िया, painting is the correct answer. Jamini Roy is an eminent personality of painting. इनको पद्म भूषण से भी सम्मानित किया जा चुका है 1955 में। Where is the Swami Narayan temple Akshardham located? बहुत आराम से क्वेश्चन पढ़ना और बताना, फिर से कह रहा हूं बहुत आराम से क्वेश्चन पढ़ना। आपसे कह रहा है Swami Narayan temple Akshardham located, Swami Narayan temple Akshardham कहां पर है बताइए। इंटरनल ज्योग्राफी से क्वेश्चन है। अक्षरधाम दिल्ली, सभी के आंसर आ रहे हैं अक्षरधाम दिल्ली, लेकिन आपको बता दूं शुभम और अंकित बस इन्हीं दोनों के आंसर सही हैं, इसीलिए बोला था बहुत आराम से पढ़ना, ठीक है। यहां पर आप लोग फंस गए भैया, ये वो अक्षरधाम टेम्पल नहीं है जो अक्षरधाम मेट्रो स्टेशन के बाहर है, वो केवल अक्षरधाम टेम्पल है। ये क्या लिखा हुआ है? स्वामी नारायण अक्षरधाम टेम्पल, ठीक है। ये आपका कहाँ है? ये गुजरात के गांधीनगर में पड़ता है। So fourth one is the correct answer, ठीक है। इसीलिए बोला तो बहुत आराम से पढ़ना, फंस जाओगे इसमें, इसीलिए जानबूझ के दिल्ली ऑप्शन डाला है, पेपर में नहीं फंसोगे, ठीक है, समझ गए। ध्यान रखना अक्षरधाम टेम्पल तो कभी पूछता भी नहीं है, जब भी पूछेगा ये तो गुजरात वाला ही पूछता है। What do the paintings of Ajanta depict? आपसे कह रहा है इनमें से जो अजंता की जो पेंटिंग्स है, अजंता की पेंटिंग्स में इनमें से किसके बारे में बताया गया है? रामायण के बारे में, महाभारत के बारे में, जातक के बारे में या पंचतंत्र के बारे में? आंसर करिए कमेंट बॉक्स में लिखकर, आंसर करिए कमेंट बॉक्स में लिखकर। बहुत बढ़िया, Jataka is the correct answer, Jataka is the correct answer. अब कई लोग सोच रहे होंगे जातक है क्या? देखो जो अजंता है, अजंता में जातक के बारे में बताया गया है। तो ये जो जातक है, जातक क्या है? ये बौद्धिज्म में बताया गया है। बौद्धिज्म में लॉर्ड बुद्धा ने जातक में बताया हुआ है कि आगे आने वाले टाइम में बुद्धा किसी भी रूप में आ सकते हैं। वो हाथी के रूप में भी आ सकते हैं, वो शेर के रूप में भी आ सकते हैं, वो ब्राह्मण के रूप में आ सकते हैं, वो भिक्षा मांगने वाले के रूप में भी आ सकते हैं, वो किसी भी रूप में आ सकते हैं बुद्धा। लेकिन आप उन्हें पहचानोगे कैसे? आप उन्हें अच्छाई और बुराई से पहचानोगे। ये बताया गया है जातक में, समझ गए? ये जातक की ही पेंटिंग है, जातक को ही डिनोट करती है पेंटिंग्स। कोई कंफ्यूजन तो नहीं?
अगला क्वेश्चन है, where did the miniature paintings of Indian heritage develop? आपसे कह रहा है एक तरीके से आप बोल सकते हो भारतीय पेंटिंग्स का एक युग की शुरुआत कहां से हुई, भारतीय पेंटिंग्स के एक युग की शुरुआत कहां से हुई? Which one is the correct answer? चलिए सिंपल सा आंसर है, मैं बता देता हूं। इसकी शुरुआत किशनगढ़ से हुई। इसको किशन कर देते हैं, किशनगढ़। किशनगढ़ मतलब राजस्थान। राजस्थान से ही भारतीय पेंटिंग्स कल्चर की स्टार्टिंग हुई थी। अगला क्वेश्चन है, in which state is the folk painting Madhubani popular? आपसे कह रहा है इनमें से कौन से राज्य के लिए, कौन से राज्य में मधुबनी पेंटिंग पॉपुलर है, या फिर आप बोल सकते हो कि मधुबनी पेंटिंग्स जिनको हम लोग पॉपुलैरिटी के साथ जानते हैं, ये कौन से राज्य से एसोसिएटेड है? वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, बिहार या आसाम? कमेंट बॉक्स में लिखिए आंसर, आंसर लिखिए कमेंट बॉक्स में। बहुत बढ़िया, बिहार के साथ, बिहार के साथ जुड़ी हुई है। अच्छा एक चीज और ध्यान रखिएगा, आपको पता है मधुबनी पेंटिंग कई लोग बोलते हैं, कई लोगों को लगता है कि मधुबनी पेंटिंग कोई एक स्पेसिफिक पेंटिंग होगी। नहीं, मधुबनी पेंटिंग्स कई तरीके की हो सकती हैं, लेकिन मधुबनी पेंटिंग का एक टाइप है बेसिकली, ये एक पेंटिंग का टाइप है। इसकी खास बात पता है क्या होती है, इस पेंटिंग में बहुत ही बारीक काम किया जाता है। जैसे कि इस पेंटिंग की बात करें तो इसमें आप देख रहे हो बड़ा ये बारीक काम है बैकग्राउंड पे, ये देखिए ये सब बारीक काम है। इस पेंटिंग की बात करें तो ये देखिए कितना बारीक काम किया गया ऊपर, तो ये बारीक काम ही मधुबनी पेंटिंग की पहचान है जो कि बिहार से एसोसिएटेड है। अगला क्वेश्चन है, who was the painter of the famous painting called Bharat Mata? आपसे कह रहा है भारत माता जो कि एक फेमस पेंटिंग है, किसने बनाई थी ये पेंटिंग? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, सॉलिड क्वेश्चन है, सॉलिड क्वेश्चन है, बताइए जल्दी से। नंदलाल बोस बोल रहे हैं सभी लोग, नंदलाल बोस। पार्थ का कहना है नंदलाल बोस, रवि प्रताप का कहना है अवनींद्रनाथ बोस। भैया इसमें डिफरेंट आंसर आ रहे हैं, इसमें कई लोग बहुत बहुत डिफरेंट आंसर कर रहे हैं। कुछ लोग <clears throat> Gaganendra नाथ बोस बोल रहे हैं, कुछ लोग अवनींद्र नाथ बोस बोल रहे हैं, कुछ लोग नंद, नंदलाल बोस बोल रहे हैं और कुछ लोग जामिनी रॉय बोल रहे हैं। करेक्ट आंसर उन्हीं का है जो लोग बोल रहे हैं अवनींद्रनाथ टैगोर, अवनींद्रनाथ टैगोर। तो आपको ध्यान रखना है भारत माता की जो पहली और फेवरेट पेंटिंग है आज तक की, ये एक तरीके से मास्टरपीस है, ठीक है। ये किसने बनाई थी? ये अवनींद्रनाथ टैगोर ने ही बनाई थी भारत माता की। जो उसके बाद आप कई सारी पेंटिंग्स देखते हो, Bharat Mata saffron colour, white colour और ग्रीन कलर में कई सारी पेंटिंग्स बनाई गई हैं, वो सारी पेंटिंग बात की हैं। सबसे पहले कोई पेंटिंग बनी थी तो ये पेंटिंग बनी थी भारत माता की, ध्यान रखिएगा, ठीक है। So this is the masterpiece. कई लोग तो पहली बार देख रहे होगे आप में से इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the pioneer of the Bengal school of art? आपसे कह रहा है बंगाल स्कूल ऑफ आर्ट की स्थापना किसने करी है, इसकी स्थापना का क्रेडिट, क्रेडिट किसको जाता है? अवनींद्रनाथ टैगोर को ही इसकी भी स्थापना का क्रेडिट जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपसे कह रहा है the Gandhara art flourished during the period of. आपसे कह रहा है गंधार आर्ट इनमें से किसके टेन्योर में अपने चरम पर थी, या फिर गंधार आर्ट की शुरुआत ही कहां से हुई थी, किसके टेन्योर में? गुप्तास के टाइम पे, मौर्य के टाइम पे, सातवाहंस के टाइम पे या कुषाण के टाइम पे? Which one is the correct answer? Gandhara art. जो लोग गांधार आर्ट नहीं जानते उन्हें बता दूं गांधार आर्ट है क्या। बेसिकली इस तरीके की होती है गांधार आर्ट। इनकी खास बात यह होती है कि यह है पत्थर, पत्थर के ऊपर ही मूर्तियों को उभार दिया जाता है। This is called Gandhara art. बताइए किसके टाइम पर थी गांधार आर्ट? ब्रजेश का कहना है कुषाण, रोहित का कहना है मौर्य, शुभम मिश्रा का कहना है गुप्ता, जग्गू भाई का, जग्गू भाई, अच्छा जग्गू भाई का कहना है कुषाण। तो भैया जग्गू भाई के साथ मैं जाऊंगा, जग्गू भाई का आंसर बिल्कुल सही है, यह है कुषाण। और भी जो लोग कुषाण बोल रहे हैं उन सभी का आंसर सही है, ठीक है। कुषाण के टाइम पर गांधार आर्ट स्टार्ट हुई थी। And who was the founder of Kushan dynasty? तो आपको ध्यान रखना है कुषाण डायनेस्टी का फाउंडर कौन था? कुषाण डायनेस्टी का फाउंडर था कुजुला कडफसिस। क्या बोलते हैं? कुजुला कडफसिस। और कुषाण डायनेस्टी आपकी फर्स्ट सेंचुरी में थी। ध्यान रखना है कुषाण डायनेस्टी कहां से कहां तक शासन कर रही थी। ये जितना भी आपको ग्रीन दिख रहा है ये सब कुषाण डायनेस्टी है, ये सब कुषाण डायनेस्टी है और ये फर्स्ट सेंचुरी में भारत में शासन कर रहे थे। ओके, और इसका फाउंडर कौन था? कुजाला कडफसिस। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो इन्हीं के टेन्योर में बात हो रही किसकी? इसकी, जिसको गांधार आर्ट के नाम से जाना जाता है। क्या आप बता सकते हो गुप्ता डायनेस्टी का सबसे इफेक्टिव किंग कौन था? Who was the most effective king of Gupta dynasty? Comment box में लिखकर आंसर बताइए। Who was the most effective king of Gupta dynasty? बताइए। कहां से आंसर आ रहे हैं? कनिष्क कहां से आंसर कर रहे हैं भैया? गुप्ता डायनेस्टी का मोस्ट इफेक्टिव किंग मैं पूछ रहा हूं ना, तो मोस्ट इफेक्टिव किंग कौन था? यह था समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त। एक क्वेश्चन और पूछता है कि समुद्रगुप्त ने कितने सिक्के चलाए थे? तो आपको ध्यान रखना है समुद्रगुप्त ने छह सिक्के चलाए थे। समुद्रगुप्त ने कौन से मेटल के सिक्के चलाए थे? तो आपका आंसर क्या होगा? गोल्ड के सिक्के चलाए थे, सोने के सिक्के चलाए थे। एक क्वेश्चन आपसे पूछता है गुप्ता डायनेस्टी में, गुप्ता डायनेस्टी में सबसे पहले महाराज का टाइटल किसने एक्सेप्ट किया था? तो गुप्ता डायनेस्टी का फाउंडर कौन है? श्रीगुप्त है ना, श्रीगुप्त। तो श्रीगुप्त ने किसका टाइटल एक्सेप्ट किया था? महाराज का टाइटल एक्सेप्ट किया था। कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर बताइए गुप्ता डायनेस्टी में सबसे पहले श्रीगुप्त ने तो महाराज का टाइटल एक्सेप्ट किया था, अब मैं पूछ रहा हूं महाराजा धीराज का टाइटल किसने एक्सेप्ट किया था? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए महाराजा धीराज का टाइटल किसने एक्सेप्ट किया था, जल्दी से लिखकर बताइए।
बहुत बढ़िया, अर्जुन पंडित का आंसर आ चुका है। अर्जुन पंडित जो कि हमारे सामने सनी देओल का रूप लेकर आए हुए हैं, इनका आंसर बिल्कुल सही है। ध्यान रखना है, सबसे पहले महाराजा धीराज का टाइटल चंद्रगुप्त फर्स्ट ने एक्सेप्ट किया था। बात आ गई समझ, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है ना? अगला क्वेश्चन है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरे बढ़ जा भाई आगे। Rajasthani and Pahari schools of art forms are famous for. आपसे कह रहा है राजस्थानी और पहाड़ी स्कूल्स जो हैं वो इनमें से बेसिकली कौन सी आर्ट के लिए जाने जाते हैं? राजस्थान में और जो पहाड़ी स्कूल्स होते हैं वहां पर जनरली क्या सिखाया जाता है? म्यूजिक सिखाया जाता है, डांस सिखाया जाता है, स्कल्पचर सिखाया जाता है या फिर पेंटिंग सिखाई जाती है। संगीत सिखाया जाता है, नृत्य सिखाया जाता है, मूर्ति कला सिखाई जाती है या फिर चित्रकला सिखाई जाती है। ध्यान रखना है जितने भी पहाड़ी स्कूल हैं या राजस्थानी स्कूल्स हैं उन सभी में चित्रकला सिखाई जाती है। चित्रकला आर्ट, आर्ट फॉर्म्स कौन सी है जो कि सबसे ज्यादा फेमस है? पेंटिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who painted the masterpiece Hamsa Damayanti. ये जो आपके सामने पेंटिंग आपको दिख रही है, इस पेंटिंग का नाम है हमसा दमयंती। इसके कई सारे, कई सारे डुप्लीकेट चित्र भी बन चुके हैं, लेकिन दिस इज द मास्टरपीस। सबसे पहले मास्टरपीस किसने बनाया था? हमसा दमयंती। ये बहुत ही फेमस पेंटिंग है। इनमें से किसकी बनाई हुई ये पेंटिंग है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। Which one is the correct answer? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। रुद्र प्रताप का आंसर सबसे पहले, विनीत मिश्रा का भी आंसर सही है, आर्यन का भी आंसर सही है, दिलीप, सभी के आंसर सही है, हरलीन का भी आंसर सही है। बहुत बढ़िया। ये है राजा रवि वर्मा। राजा रवि वर्मा जो कि भारत के फेमस पेंटर थे, इन्हीं के द्वारा हमसा दमयंती की ये फेमस पेंटिंग बनाई गई है, मास्टरपीस। अभी आपको पता है, जो लोग मुझसे करंट अफेयर पढ़ रहे हैं उनको पता होगा, अभी हाल ही में हम लोगों ने <coughs> रवि वर्मा की क्या करी है, बर्थ एनिवर्सरी भी ऑब्जर्व करी थी। ये आप देख रहे हो, इनका जन्म कब हुआ था? 29 अप्रैल 1848 को ब्रिटिश इंडिया में, और इनकी मृत्यु 2 अक्टूबर 1906 में हुई थी। तो 29 अप्रैल को अभी हाल ही में हम लोगों ने इनकी बर्थ एनिवर्सरी भी ऑब्जर्व करी थी। साथ में कई बार ये भी पूछ देता है कि भारत के फेमस पेंटर राजा रवि वर्मा जो हैं ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो ये किलीमनोर से बिलोंग करते हैं, मतलब केरल से, केरल से बिलोंग करते हैं, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, famous Khajuraho group of monuments is in which state? आपसे कह रहा है खजुराहो कहां पर है? आई थिंक बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। खजुराहो ग्रुप ऑफ मॉन्यूमेंट्स आपका कहां है? मध्य प्रदेश में। तो second one is the correct answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Which of the following places of Sikh religion heritage is not in India? ये आंसर बढ़िया है, इसका आंसर बढ़िया है, बताइए which one is the correct answer? Which one is the correct answer? आपसे पूछ रहा है इनमें से कौन सा सिख प्लेस है जो कि भारत में नहीं है। बच्चों वाला क्वेश्चन है, बताइए कमेंट बॉक्स में लिखकर।
नंदेड़, केसगढ़ साहिब, पाउंटा साहिब या फिर ननकाना साहिब? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, सभी के आंसर सही है इसमें। यह है ननकाना साहिब। ननकाना साहिब, ननकाना साहिब कहाँ पड़ता है? ये पड़ता है पाकिस्तान में, पाकिस्तान। चलिए अब क्वेश्चन का पोस्टमार्टम भी कर देते हैं। नंदेड़ कहाँ है? नंदेड़ कहाँ है? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए जल्दी से। केसगढ़ कहाँ है और पाउंटा साहिब कहाँ है? नंदेड़, नंदेड़ आप बताओगे, बाकी के दो मैं बताऊंगा। नंदेड़ के बारे में जल्दी से बताइए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, स्मिता का आंसर सही है। देखो नंदेड़ आपका पड़ता है महाराष्ट्र में और आपका केसगढ़ साहिब पंजाब में। इसके बाद जो आपका पाउंटा साहिब है ये आपका हिमाचल प्रदेश में। अब तो कोई कंफ्यूजन नहीं है। नंदेड़ आज से ध्यान रखना महाराष्ट्र, केशगढ़ साहिब आपका पंजाब, पाउंटा साहिब आपका हिमाचल प्रदेश। इसके बाद ननकाना साहिब अभी पाकिस्तान में। एक चीज और ध्यान रखिएगा, ननकाना साहिब अभी न्यूज में था। ननकाना साहिब रेलवे स्टेशन का नाम बदल के पाकिस्तान गवर्नमेंट ने इसका नाम क्या रख दिया है? पाकिस्तान गवर्नमेंट ने इसका नाम रख दिया है गुरु नानक देव रेलवे स्टेशन। क्या रख दिया है? गुरु नानक देव रेलवे स्टेशन। तो आपको ध्यान रखना है, now Nankana Sahib railway station has been renamed as Guru Nanak Dev railway station. इस बार 2019 में 550वीं बर्थ एनिवर्सरी गुरु नानक देव जी की मनाई गई थी, जिसमें पाकिस्तान ने एक सिक्का भी जारी किया था, कोमेमोरेटिव कॉइन। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि कौन सा देश है जिसने 550वीं बर्थ एनिवर्सरी पर गुरु नानक देव जी की एक सिक्का जारी किया था? तो ये आंसर होगा आपका पाकिस्तान सरकार, इमरान खान की सरकार। अगला क्वेश्चन है, who among the following is renowned in the field of sculpture. आपसे कह रहा है इनमें से कौन है जो, जो कि स्कल्पचर फील्ड के लिए जाने जाते हैं। Which one is the correct answer? मूर्ति कला के लिए, मूर्ति कला के लिए। देखो राजा रवि वर्मा तो आपके चित्रकार थे, मूर्ति कला के लिए राम किनकर बहुत ही फेमस पर्सनैलिटी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, what is the field in which, what is the field in which Pradosh Das Gupta distinguished himself. आपसे कह रहा है ये एक फेमस पर्सनैलिटी है, एक्चुअली इनका नाम प्रदोष दास गुप्ता नहीं है, प्रोदोष दास गुप्ता है। तो ये जो प्रोदोष दास गुप्ता है ये कौन सी फील्ड का एक फेमस नाम है? मूर्ति कला का, चित्रकला का, इंस्ट्रूमेंट म्यूजिक का, या फिर हिंदुस्तानिक म्यूजिक का, वोकल जिसको बोलते हैं। बताइए। सभी लोग इंस्ट्रूमेंट म्यूजिक बोल रहे हैं, पक्का? पक्का मान लूं इंस्ट्रूमेंट म्यूजिक? मानेंगे नहीं, या तो इंस्ट्रूमेंट म्यूजिक बोल रहे हैं या तो हिंदुस्तानिक म्यूजिक बोल रहे हैं। चलिए मैं बता देता हूं, जो आपके प्रदोष दास गुप्ता हैं ये आपके मूर्ति कला के लिए जाने जाते हैं, ठीक है। स्वराज और आदित्य का आंसर सही है, स्कल्पचर से रिलेटेड है प्रदोष दास गुप्ता। कौन से राज्य से बिलोंग करते हैं?
Kolkata, West Bengal, W B. अगला क्वेश्चन है, gateway of India was built by. आपसे कह रहा है ये जो मुंबई का गेटवे ऑफ इंडिया है ये किसने बनाया था? गेटवे ऑफ इंडिया बनाया था, ये SSC कई बार क्वेश्चन पूछ चुका है। गेटवे ऑफ इंडिया आपका बनाया था किसने? जॉर्ज विटेट। जॉर्ज विटेट ने गेटवे ऑफ इंडिया बनाया है। एक क्वेश्चन ये भी पूछता है, आप में से शायद कई लोगों को ना पता हो, बता देता हूं, ये जो मुंबई का गेटवे ऑफ इंडिया है ना, ये पता है कब बन के तैयार हुआ है? 1924 में बन के तैयार हुआ है। लेकिन ये बनना कब से शुरू हुआ? इसकी नींव रखी गई थी 1911 में। 1911 में जब मैं आपको हिस्ट्री में पढ़ाता हूं कि दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था, इसका आयोजन लॉर्ड हार्डिंग ने किया था और जॉर्ज फिफ्थ को जब बुलाया था, तो क्योंकि पहली बार, पहली बार कोई ब्रिटिश अथॉरिटी भारत में आई थी इतने बड़े लेवल पर, इस वजह से जॉर्ज फिफ्थ और क्वीन मेरी आए थे। क्वीन मेरी और जॉर्ज फिफ्थ की याद में यहां पर 1911 में किसकी स्थापना करी गई? गेटवे ऑफ इंडिया की स्थापना करी गई। ये तब से बनना स्टार्ट हुआ और 1924 में जाकर बन के तैयार हुआ, जिसका क्रेडिट किसको जाता है? जॉर्ज विटेट को जाता है। अब तो नहीं भूलोगे। अच्छा, अभी पिछले साल ही नेशनल वॉर मेमोरियल की स्थापना कहाँ करी गई है? तो ध्यान रखिएगा, नई दिल्ली में इसकी स्थापना करी गई है, इंडिया गेट के सामने। अगला क्वेश्चन है, a semi circular structure with a dome shape roof erected over the sacred relics of Buddha is known as. आपसे कह रहा है एक semi circular structure, semi circular structure मतलब लगभग सर्कुलर, ऊपर से गोल है डोम की तरह, इस तरीके का एक डोम शेप का रूफ होता है जिसमें, जो कि आपको पिक्चर में दिख रहा है, इसको किस नाम से जाना जाता है? बौद्धिज्म के टाइम पे ये जाना जाता था, किस नाम से? स्तूप बोलते हैं इसको, एडिक्ट बोलते हैं। एडिक्ट का मतलब समझते हैं ना, जिसको शिलालेख बोलते हैं हिंदी में, शिलालेख, या फिर पिलर्स बोलते हैं, या फिर मोनोलिथ बोलते हैं। Which one is the correct answer बताइए। सभी लोग स्तूप बोल रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर है। ये जो आपको फोटो में दिख रहा है ये स्तूप ही है। तो first one is the correct answer. अब कई लोगों को नहीं पता होगा एडिक्ट्स क्या होते हैं। भैया एडिक्ट्स वो होता है पत्थर में लिखावट करी जाती थी, इनको रॉक एडिक्ट्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रॉक एडिक्ट्स। इन्हीं को हिंदी में शिलालेख भी बोलते हैं। इसके बाद पिलर्स हैं। पिलर्स तो अपने आप में मीनारें होती हैं, वो तो ये हो ही नहीं सकता। और मोनोलिथ क्या होते हैं? मोनोलिथ पता है क्या होते हैं? बड़े-बड़े पत्थरों से जो स्ट्रक्चर बनाए जाते हैं। जैसे एक पत्थर ये है, एक पत्थर ये है और एक पत्थर ये है, तो क्या किया गया, दो पत्थरों को ऐसे बना दिया गया और एक पत्थर इसके ऊपर रख दिया गया ऐसे, समझ गए? इनको बोलते हैं मोनोलिथ, जो बड़े-बड़े पत्थरों के बिना काटे पीटे, जैसे ये तो ब्रिक्स लगी हुई हैं, इनकी खास बात यही होती है पत्थरों को बिना काटे पीटे उनका निर्माण किया जाता है, अजीब अजीब तरीके के स्ट्रक्चर्स बनाए जाते हैं, उसको बोलते हैं मोनोलिथ।
The birth place of an iconic personality, इनका नाम क्या है? इनका नाम है अमृता शेरगिल। आपसे कह रहा है अमृता शेरगिल जो कि भारत की आइकॉनिक पर्सनालिटी है, इनका जन्म कहाँ हुआ था? हंगरी, भारत, ऑस्ट्रिया, पोलैंड। भाई जाहिर सी बात है हिंदुस्तानी है तो हिंदुस्तान में तो जन्म नहीं हुआ होगा, नहीं तो Question ना बनता। इसको तो एलिमिनेट कर दो। करेक्ट आंसर है हंगरी। आपको बता दूं इनका जन्म हंगरी में हुआ था और इनकी डेथ कब हुई है? इनकी डेथ 1941 में पाकिस्तान में हुई, तब वो भारत ही था, ठीक है। तो अमृता शेरगिल ये कौन से फील्ड के लिए जानी जाती है? आइकॉनिक पर्सनालिटी है कौन से फील्ड में? ध्यान रखना है, पेंटर थी, फेमस पेंटर, भारतीय पेंटर अमृता शेरगिल, ठीक है, हंगरी। अगला Question है, Nek Chand Saini's name is associated with which of the following gardens. आपसे कह रहा है इनमें से कौन सा गार्डन है जिसके साथ नेक चंद सैनी का नाम जुड़ा हुआ है। गार्डन आपके सामने है, शालीमार बाग जो कि श्रीनगर में है, rock garden Chandigarh, hanging garden Mumbai या फिर Vrindavan garden Mysore. Which one is the correct answer? Comment box में लिखकर बताइए, कमेंट बॉक्स में लिखिए। सपना का कहना है थर्ड वन, मतलब हैंगिंग गार्डन। कुछ लोग बोल रहे हैं रॉक गार्डन, नेहा शर्मा का कहना है रॉक गार्डन। अच्छा, जो लोग रॉक गार्डन बोल रहे हैं उन सभी का आंसर सही है। ध्यान रखना ये जो नेक चंद सैनी है ना, इन्हीं को क्रेडिट जाता है रॉक गार्डन बनाने का चंडीगढ़ में। तो second one is the correct answer. और ये शालीमार बाग किसने बनाया था? शालीमार बाग जहांगीर ने बनाया था, जहांगीर जो कि श्रीनगर में है, ठीक है। आज के Question कैसे लग रहे हैं आप लोगों को? Question आज के कैसे लग रहे हैं? मजा आ रहा है? सर प्लीज़ दो सिक्स मंथ्स का करंट अफेयर मैराथन, छः महीने का करंट अफेयर मैराथन चाहिए तो अभी रुक जाओ थोड़ा, छः महीने का अभी ना लो, क्या करोगे? एक बार लॉकडाउन हटने दो, उसके बाद एक साथ ले आऊँगा ताबड़तोड़ तरीके से, तो थोड़ा वेट कर लो, समझ रहे हो? ज़्यादातर लोग अभी करेंगे नहीं तो मुझे भी मज़ा नहीं आएगा, उस टाइम पे थोड़ा क्राउड हो जाएगा। एक बार लॉकडाउन हट जाए, एनर्जी अपने आप आ जाएगी, ठीक है, तब ले आऊँगा छः महीने का। तो एक बार ज़रा लाइक कर दो यार सेशन को, आप लोग लाइक करने में पता नहीं क्यों कंजूसी करते हो। नेक्स्ट Question है द ललित कला एकेडमी। आपसे कह रहा है Lalit Kala Akademi is devoted to the promotion of what. जो ये ललित कला एकेडमी है ये किसके प्रमोशन के लिए जानी जाती है? फाइन आर्ट, लिटरेचर, म्यूजिक या फिर dance and drama. Lalit Kala Akademi आपकी फाइन आर्ट के लिए जानी जाती है। ललित कला एकेडमी कहां पर है? ये है आपकी नई दिल्ली में, नई दिल्ली, अगला क्वेश्चन है, आपसे कह रहा है <coughs> Kalaripayattu is the martial art of which state. Kalaripayattu आपसे कह रहा है, देखो मार्शल आर्ट तो जगह जगह पर होती है, चाइना में इसको अलग नाम से जाना जाता है, भारत में कई राज्यों में होती है, साउथ में अलग अलग नामों से जाना जाता है, लेकिन आपसे पूछ रहा है इसको मार्शल आर्ट को कलारिपयत नाम से इनमें से कौन से राज्य में हमारे जाना जाता है। तो आपको ध्यान रखना है केरल में जो मार्शल आर्ट सिखाई जाती है वहां पर इसको कलारिपयत के नाम से जाना जाता है। Okay, so fourth one is the correct answer. Kerala में पिनाराई विजयन की सरकार है, यहाँ पे गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान। नागालैंड में नेपियो रियो की सरकार है, मिजोरम में पू जोरमथंगा की सरकार है और मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान की सरकार है। अगला क्वेश्चन है, the famous Dilwara temple of Mount Abu are a sacred pilgrimage place for the. आपसे कह रहा है जो माउंट आबू है, राजस्थान का जो माउंट आबू है, वहां पर दिलवाड़ा का जो मंदिर है ये इनमें से किससे एसोसिएटेड है, कौन सी कम्युनिटी से? बच्चा भी इसका आंसर कर देगा। दिलवाड़ा का जैन टेम्पल बोलते हैं ना, नाम ही होता है जैन टेम्पल, तो ये जैन कम्युनिटी से एसोसिएटेड है। Second one is the correct answer. Which monument is known as the national monument of India? इनमें से किस मॉन्यूमेंट को भारत का नेशनल मॉन्यूमेंट बोलते हैं? इनमें से कौन सा हमारा नेशनल मॉन्यूमेंट है? यह है दिल्ली का India Gate. So first one is the correct answer. Gateway of India कहाँ है? यह है मुंबई में। राजघाट समाधि स्थल है महात्मा गांधी का नई दिल्ली में, और रेड फोर्ट भी आपका नई दिल्ली में, न्यू दिल्ली। अगला क्वेश्चन है, in which state sun temple is situated? आपसे कह रहा है कोणार्क का सूर्य मंदिर कहां पर है, बताइए जल्दी से। सन टेम्पल कहां पर है? कोणार्क का सूर्य मंदिर, आंसर करो जल्दी से। बिल्कुल सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, बस सेशन को खत्म करेंगे, सेशन को बस खत्म करने वाले हैं, ज्यादा टाइम नहीं बचा है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भैया। ये कर्नाटक वाले कौन है भाई? कर्नाटक में कब से सुन लिया कि सन टेम्पल है? खैर कोई नहीं, गलतियों से ही आदमी सीखता है। Orissa, first one is the correct answer. Naveen Patnaik की सरकार है, यहाँ पे गवर्नर कौन है? गवर्नर है गणेशी लाल। अगला क्वेश्चन है, आपसे कह रहा है the Ranganath temple is situated है। रंगनाथ मंदिर कहां पर है? कांचीपुरम, तिरुपति, चेन्नई या श्रीरंगम में? आपको बता दूं रंगनाथ का मंदिर कहां पर है। रंगनाथ का मंदिर आज के बाद कोई भूलना नहीं है, कई बार SSC ने पूछा हुआ है, यह आपका पड़ता है श्रीरंगम में। So fourth one is the correct answer. Srirangam कहां पड़ता है? श्रीरंगम आपका तमिलनाडु में पड़ता है, तमिलनाडु। ई के पलानी स्वामी की सरकार है यहाँ पर, ठीक है। तो एक बार फिर से पढ़ो मेरे साथ, रंगनाथ का मंदिर कहाँ है? श्रीरंगम में है, जो कि तमिलनाडु में पड़ता है। अगला क्वेश्चन है आपसे कह रहा है Brihadeeswara temple is located in. Brihad, Brihadeeswara temple इनमें से किस जगह पर है? मदुरई, थंजावुर, कांचीपुरम या फिर Rameswaram. Which one is the correct answer? इसका आप लोग आंसर करोगे, इसका आंसर आप लोग करोगे, जल्दी से करो, बस सेशन ओवर होने वाला है।
बहुत बढ़िया, अंकित का आंसर सही है। और किसका आंसर सही है? अर्जुन पंडित का आंसर सही है। स्टोन कोल्ड का आंसर सही है। स्टोन कोल्ड ये क्या है, डब्ल्यू डब्ल्यू ई वाले भी आ जाते हैं क्या यहाँ? बृहदेश्वर का मंदिर कहाँ पर है? यह है थंजावर में। और थंजावर आपका कौन सा राज्य में पड़ता है? थंजावर भी तमिलनाडु में ही पड़ता है। तो एक बार फिर से मेरे साथ यहाँ पर पढ़ो, रंगनाथ टेम्पल भी आपका तमिलनाडु में है, ये श्रीरंगम में है। और बृहदेश्वर टेम्पल आपका कहाँ है? थंजावर में है, ये भी तमिलनाडु में है। अगला क्वेश्चन है, which of the following is not correctly matched? इनमें से कौन सा करेक्टली मैच्ड नहीं है? देखते हैं भैया, महाकाल का टेम्पल कहाँ है? बाबा भोलेनाथ का टेम्पल उज्जैन में है, बिल्कुल सही है। आपसे कह रहा है श्रृंगेरी माथा, बिल्कुल सही है। Chikmagalur district, the sun temple, Konark का सूर्य मंदिर बिल्कुल सही है। जैन टेम्पल खजुराहो में थोड़ी है, जैन टेम्पल मध्य प्रदेश में थोड़ी है। जैन टेम्पल कहाँ है? दिलवाड़ा, दिलवाड़ा राजस्थान, और खजुराहो आपका एमपी पड़ता है। तो ये आपका कहाँ है? जैन टेम्पल राजस्थान में, Dilwara. So fourth one is correct answer, ये रॉन्ग था। अगला क्वेश्चन है, आपसे कह रहा है कालमकारी पेंटिंग रेफर्स टू। आपसे कह रहा है कालमकारी पेंटिंग से इनमें से किससे रिलेटेड है कालमकारी पेंटिंग। आपको दिखाऊं पहले कालमकारी पेंटिंग होती क्या है। देखो ये है कालमकारी पेंटिंग। कालमकारी पेंटिंग की खास बात होती है ये कपड़े पर बनाई जाती है पेंटिंग, और इसकी खास बात यह भी है कि हाथ से बनाई जाती है पेंटिंग, इस पर किसी भी मशीन का यूज नहीं होता इसको बनाने में। तो कपड़े पर हाथ से जो पेंटिंग बनाई जाती है इसको बोलते हैं कालमकारी पेंटिंग। ये भारत की काफी फेमस पेंटिंग है जो कि साउथ इंडिया में बनाई जाती है। सो, अब आप खुद देख लो which one is the correct answer. Fourth बोल रहे हैं, जब मैं कह रहा हूं साउथ में बनाई जाती है, साउथ की पेंटिंग है, जी हाँ। So first one will be the correct answer, first one will be the correct answer. Shukla ji class में आ चुके हैं। शुक्ला जी कहाँ थे इतनी देर से? बेहतरीन क्वेश्चन किया हम लोगों ने, ध्यान रखिएगा। तो कालमकारी पेंटिंग जो कि आपकी कपड़े में बनाई जाती है, जिसमें हाथ से ही पूरा काम किया जाता है, यह आपकी साउथ इंडिया में सबसे पहले ओरिजिनेट हुई थी वहीं से। उम्मीद करता हूं आज का सेशन आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा, और अगर नहीं अच्छा लगा है तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूं। और जितने भी नए aspirants हैं वो लोग ध्यान रखें, उन सभी के लिए यहाँ पर यह अनाउंसमेंट है। अगर आप एवरेज स्टूडेंट हैं और SSC आपका टारगेट है, आपको लगता है कि आपको कुछ भी नहीं आता है, तो आपके लिए एक ऐसी नाव है जो कि आपकी पूरी नैया पार लगा देगी। एक ऐसा बैच जो कि बहुत ही हाईली डिमांड के बाद लॉन्च हुआ है अभी हाल ही में, 15 मई से back to back classes start होने वाली है यहाँ पर, और इस पे आप रजिस्टर कर सकते हो खुद को, जिसमें कि आपको मैथ्स पढ़ा रहे हैं पवन राव सर, मैं आपको जीएस पढ़ा रहा हूँ, रानी मैम आपकी इंग्लिश कवर कराएंगी और सुमित सर आपकी रीजनिंग कवर कराएंगे।
I think बेहतरीन बैच है इस टाइम पे, बेस्ट बैच है unacademy में, जो कि खत्म होगा आपका अक्टूबर में जाके। यहाँ पर मैथ की आपको पूरी 143 क्लास मिलेगी 90 मिनट की। तो इसके लिए अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो इस रेफरल कोड का ध्यान में रखिएगा, वरुण ट्रिपल सेवन। इसका अगर आप यूज करेंगे टेन परसेंट का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। जो लोग बोल रहे हैं बीस परसेंट का डिस्काउंट हम दिलाएंगे, उनके चक्करों में ना पड़िए, कुछ नहीं मिलने वाला। दस परसेंट का मैक्सिमम डिस्काउंट है, अवेल करिए आज ही और लग जाइए पढ़ाई में। छह हज़ार एक साल की फी है, अगर आप इसको लगाएंगे चौवन सौ फी पड़ जाएगी। इसके लिए रजिस्टर कर लें खुद। बेहतरीन तरीके से मैं भी आपकी जीएस कंप्लीट कराने वाला हूं नए कंटेंट के साथ, ठीक है। आज की बात यहीं तक, कल इसी तरीके के बेहतरीन सेशन के साथ मिलूंगा और <clears throat> इसके आगे के पचास Question करने की कोशिश करेंगे। मैंने आपको बोला है ना, आर्ट एंड कल्चर के पूरे सौ Question कराऊंगा, अभी पचास हुए हैं, कल पचास फिर कराऊंगा, ठीक है। आज की बात यहीं तक, bye bye, take care, have a nice day. ध्यान रखिए अपना, पढ़ाई करते रहिए। एक डायलॉग, कौन सा डायलॉग सुनेंगे बताइए, कौन सा डायलॉग सुनेंगे आप ही बता दीजिए। मिर्जापुर का सुनेंगे? मिर्जापुर में कहता है ना, वो क्या है ना पापा, शुरू किया था मजबूरी में, लेकिन अब मज़ा आ रहा है। तो SSC के हर aspirant की यही कहानी है। क्या है ना कि शुरू किए थे मजबूरी में, क्योंकि रिश्तेदार रिश्तेदार सब बोल रहे थे कि बेटा कुछ कर लो, पढ़ाई वढ़ाई करनी नहीं है, नौकरी लग नहीं रही है, तो शुरू कर दिए थे मजबूरी में, इधर उधर से देख के कि मुझे भी अधिकारी बनना है, मुझे भी इंस्पेक्टर बनना है। लेकिन अब ठोकर लग रही है ना, तो वही वाली बात है, मज़ा आ रहा है। लेकिन परेशान ना हो, जब तक ठोकर नहीं लगती है तब तक रास्तों में फूल नहीं मिलते हैं, ठीक है। आधी दूरी तक आ गए हो, रास्ता छोड़ना नहीं है। अधिकारी बनना इतना आसान होता तो हर कोई अधिकारी थोड़ी बन गया होता। अधिकारी बनना मुश्किल है, लेकिन आप बनोगे ज़रूर। बस थोड़ा सा पेशेंस रखो, अपनी तैयारी ऑनेस्टली करते रहो और अपने साथ लॉयल रहो, ऑनेस्ट रहो, दैट्स इट। एक दिन मंजिल ज़रूर मिलेगी। समझ गए बात को? चलो bye bye, take care, have a nice day, bye everyone. और हाँ, टेलीग्राम चैनल का लिंक है यहाँ पर, टेलीग्राम चैनल का लिंक से आप लोग ज्वाइन कर लीजिए उसे भी। टेलीग्राम में आपको सारी पीडीएफ वगैरह सब कुछ मिल जाता है, अपडेट्स मिल जाते हैं लाइफ के। Bye bye, take care, have a nice day, bye everyone.